हेलो चिल्ड्रन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में क्लास नाइन्थ का एक पोएम जिसका title a slumber did my spirit seal, जिसके राइटर William Wordsworth हैं, उनकी लिखी गई इस पोएम को पढ़ेंगे। चिल्ड्रन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि ये जो पोएम जो है ये William Wordsworth अपने एक बहुत ही करीबी बिलव्ड वंस के लिए, यानी कि जो उनकी प्रेमिका है या कोई भी समझ सकते प्रेमिका हो या उसकी सिस्टर हो, अभी ये क्लियर नहीं किया, किया गया है, जिसका नाम जो है वो लूसी है, उसके बारे में वो लिखे हैं। जैसा कि आप सभी, इनफैक्ट हम सभी जानते हैं कि जो टाइम जो होता है, समय जो होता है, टाइम इज मोस्ट पावरफुल, समय जो वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता है, उससे ज़्यादा शक्तिशाली कोई नहीं है। और समय के अनुसार सारी चीज़ें जो हैं वो चलते रहती हैं। तो इस पोएम में भी लूसी जो है, यानी कि जो William Wordsworth जो है, उनकी जो बिलव्ड वंस जो है, अब वो इस दुनिया में नहीं है, she is no more now, ठीक। तो वो इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो वो इस पोएम के थ्रू क्या बताना चाहते हैं अपने बिलव्ड वंस के लिए, लेट अस सी। तो सबसे पहले इसके इंट्रो पार्ट को हम लोग देख लेते हैं। This poem is about the death of a loved one. यह पोएम जो है वो एक बहुत ही करीबी व्यक्ति के बारे में लिखी गई है जिसकी अब मौत हो गई है। How does the poet feel when he thinks about her death? जब पोएट अपने उस बिलव्ड वंस के मौत के बारे में सोचता है तो उसे कैसा लगता है, उसे कैसा फीलिंग होता है, कैसा वो महसूस करता है। How does he imagine her to be after death? अपने बिलव्ड वंस के मरने के बाद पोएट जो है वो कैसा इमेजिन करता है कि अगर वो मर गई है तो वो उसका रिएक्शन जो है वो कैसा होता है, मतलब वो क्या चीज़ें जो है उसके बारे में सोच रहा है। तो चलते हैं चैप्टर को स्टार्ट करने के लिए चिल्ड्रन। स्टार्टिंग का फर्स्ट स्टांजा जो है, यानी कि चार लाइन जो है, a slumber did my spirit seal से लेकर के the touch of earthly years, सबसे पहले हम यहाँ तक समझेंगे। A slumber did my spirit seal, I had no human fears, she seemed a thing that could not feel the touch of earthly years. Children, सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो सेकंड लाइन जो है आई, इसमें आई जो है वो हमारे राइटर William Wordsworth जी हैं, ठीक है। और जो थर्ड लाइन जो सी का यूज किया गया वो उनकी बिलव्ड वंस यानी कि लूसी के लिए यूज किया गया, ठीक है। अब समझते हैं। A slumber did my spirit seal, Slumber जो होता है वो सोने के लिए, नींद के लिए होता है, ठीक है। कवि जो है वो नींद में है, सपने में है, मतलब वो बता रहे हैं कि जो चीज़ें उनके साथ हो गई हैं तो उसको एक सपना मान करके वो रिएक्ट कर रहे हैं। A slumber did my spirit seal, I had no human fears. एक जो सपना जो है वो मेरे स्पिरिट को, मेरे उत्सुकता को, मेरे सारी शक्तियों को सील कर दिया, खत्म कर दिया है। I had no human fears, अब मुझे किसी व्यक्ति से डर नहीं है। She seemed a thing that could not feel. She जो है यानी कि उनकी बिलव्ड वंस जो है, she seemed a thing that could not feel the touch of earthly ears. वो उसकी पत्नी जो है वो मर गई है, यानी कि जो पत्नी तो क्लियरली नहीं बोल सकते बिलव्ड वंस के लिए कि उनकी जो बिलव्ड वंस जो है अब वो किसी भी चीज को फील नहीं कर पा रही है, the touch of earthly ears, यानी कि वो पूरी तरीके से मर गई है, she is no more now, और वो किसी भी चीज़ को फील नहीं कर पा रही है। लेकिन पोएट जो है वो अभी भी इस चीज़ को स्वीकार करने से, मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। ऐसा अक्सर हमारे साथ भी होता है चिल्ड्रन, आपके साथ भी, कि जिससे हम सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं, one who loves the most, we are not ready to admit और accept if he और she has gone. अगर वो चला जाता है, हमसे दूर चला जाता है, तो हम इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं होते कि अरे वो जो मेरा सबसे करीबी था, बहुत ही ज़्यादा नज़दीकी था, वो हमें छोड़ करके चला गया, उसकी मृत्यु हो गई। तो ऐसा हमारे साथ भी होता है। लेकिन जैसे जैसे समय गुजरता चला जाता है, धीरे धीरे हम उन चीज़ों को एक्सेप्ट करने लगते हैं। तो जो William Wordsworth जो है उनके साथ भी ऐसा ही होता है। तो आगे के फोर्थ लाइन में वो क्या बता रहे हैं, no motion has she now, no force, she neither hears nor sees, rolled round in earth's diurnal course with rocks and stones and trees. तो इन चार पैराग्राफ से देखिए पता चलता है कि स्टार्टिंग का जो पैराग्राफ जो था उसमें वो बताना चाहते हैं कि उनकी जो बिलव्ड वंस जो है वो इटर्नल है, यानी कि that is not to die, वो कभी मरने वाली नहीं है। लेकिन जो हम अभी सेकंड पैराग्राफ समझ रहे हैं यानी कि लास्ट का चार लाइन, इसमें ये चीज़ दिखाया जा रहा है कि अब वो इस नेचर के रूल को, नेचर के साथ जो होता है, नेचर में जो भी चीज़ें होती हैं उन सारे चीज़ों को पोएट जो है वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं। और वो बता रहे हैं कि no motion has she now, अब मेरी जो बिलव्ड वंस जो है यानी कि लूसी जो है अब उसमें कोई शक्ति नहीं है, कोई मोशन नहीं है, वो हिल नहीं रही है, नो फोर्स, ना उसमें कोई शक्ति है, बल है कि वो कोई बल लगा सकती है।
She neither hears nor sees, अब वह ना सुन सकती है और ना वो देख सकती है, यानी कि जो मैं उससे बोल रहा हूँ अब वो मेरी बातों को सुन नहीं पाती है और ना ही वो किसी भी चीज़ों को देख पाती है। Rolled round in earth's diurnal course, और डायर्नल जो होता है चिल्ड्रन ये डेली के लिए होता है, ठीक है। और कोर्स जो कोई भी चीज़ लगातार चलता है, जैसे हम लोग मेडिसिन लेते हैं उसका भी कोर्स होता है, पढ़ाई करते हैं उसका भी एक कोर्स होता है, that means duration. तो वो बता रहे हैं कि जिस तरीके से नेचर के साथ, यानी कि नेचर का रूल ये है कि रोज दिन पृथ्वी जो है अपना घूमते रहता है, ये सारा चीज़ होता है, तो पृथ्वी के साथ उसकी जो बिलव्ड वंश जो है वो भी क्या करती है, पृथ्वी के अंदर वो दब गई है, मर गई है, और वो क्या है, वो हो रही है पृथ्वी के साथ, जैसे प्रकृति का नेचर जो है, प्रकृति का जो रूल जो है उसके साथ वो क्या कर रही है, घूम रही है। With rocks and stones and trees, जैसे जिस तरीके से पत्थर जो हैं, स्टोन्स जो हैं, जिस तरीके से रोज वो घूमते रहते हैं, पृथ्वी घूमती है तो वो सारे चीज़ें भी घूमते रहते हैं, तो रॉक्स के साथ, स्टोन्स के साथ और ट्रीज, उन सभी चीज़ों के साथ वो भी घूम रही है। तो फर्स्ट फोर्थ लाइंस जो है उसमें पोएट जो है William Wordsworth ये बताना चाहते हैं कि उनकी जो बिलव्ड वंस लूसी जो है वो मरी नहीं है, वो इटरनल है, लेकिन फिर बाद में वो नेचर के रूल को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं कि नहीं, अब जो उनकी बिलव्ड वंस यानी कि लूसी जो है अब उनकी बातों को सुन भी नहीं प-, कर रही है, रिएक्ट भी नहीं कर पा रही है, तो वो फाइनली ये चीज़ एक्सेप्ट कर लेते हैं कि अब उनकी जो बिलव्ड वंस यानी कि लूसी जो है वो शी इज नो मोर, अब वो बिल्कुल नहीं है। So children, I hope you must have liked it. So thanks a lot for watching this video. और अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया हो, चैप्टर समझ में आ गया हो, तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि और भी आपको ऐसे ही पोएम के जो वीडियो जो है वो आपको मिलते रहें।